हे गाइस, कैसे हैं आप सब? Welcome to howtoindia YouTube channel. दोस्तों, आज के इस video में हम बात करेंगे rrb clerk की latest salary slip के बारे में। जानेंगे अगर आप एक new Joinee हैं, आपने बैंक को ज्वाइन किया है तो आपको इन हैंड सैलरी कितनी मिलेगी आरआरबी में और ग्रॉस सैलरी कितनी मिलेगी। साथ ही साथ इस चीज़ को भी discuss karenge कि आपको जो डीए आपका कितना बड़ा है। तो चलिए दोस्तों, इस video को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप new joining rrb clerk हैं तो आपकी जो बेसिक पे है वो होने वाली है उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये, ठीक है। इस पे आपको एचआरए मिलता है, हाउस रेंट अलाउंस। मैं आपको बता दूं, बैंक में जितने भी क्लरिकल हैं, किसी भी आप जगह पे पोस्ट हो, आप अर्बन में हो, रूरल में हो, सिटी में हो, कहीं पे भी हो, जो आपका बेस, जो आपका हाउस रेंट अलाउंस है अब सबका सेम हो गया ten point two five percent, ठीक है। ये यूनिफॉर्म हो गया है सभी बैंक्स में। तो एचआरए आपको आपकी बेसिक पे का ten point two five percent मिलेगा, जो कि यहाँ पे इक्कीस सौ सड़सठ रुपये मिला है। इसके बाद बात करते हैं डियरनेस अलाउंस का। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, बैंक में एक साल में चार बार डीए रिवाइज होता है। तो इस बार अगस्त मंथ में भी डीए रिवाइज हुआ है और डीए बढ़ गया है। तो जो नया डीए अब आपको मिल रहा है वो है पाँच हज़ार आठ सौ सतहत्तर रुपये, यानी अट्ठावन सौ सतहत्तर रुपये आपको डियरनेस अलाउंस मिलता है। इसके बाद दोस्तों आपको स्पेशल पे मिलता है फॉर अवार्ड स्टाफ। ये कुछ बैंक्स नहीं देते हैं। होता क्या है, जैसे कुछ आरआरबीज होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ कैशियर को अलाउंस देते हैं, लेकिन आर्यवर्त बैंक की सैलरी स्लिप है वो कैशियर के साथ जो कंप्यूटर ऑपरेटर है उनको भी अलाउंस देता है, जो कि बारह सौ पचास रुपये है, ठीक है। अगर आप कैशियर होते तो उन्नीस सौ रुपये आपको मिलता। तो ये न्यू ज्वाइनी है तो आपको न्यू ज्वाइनी में एज एन कैशियर नहीं ट्रीट किया जाता है, आप एक कंप्यूटर ऑपरेटर ही होते हैं जो मेन डेस्क देखते हैं, तो आपको बारह सौ पचास रुपये मिलेगा। इसके बाद जो स्पेशल अलाउंस है वो आपको मिलता है बत्तीस सौ तिरसठ रुपये। फिर स्पेशल अलाउंस पे आपको डीए भी मिलता है, ठीक है, नौ सौ छः रुपये छियानवे पैसे। ये डीए रिवाइज हुआ है, मैं आपको बता दूं। इसके बाद दोस्तों ये तो आपकी हो गई अर्निंग्स। अर्निंग्स के बाद आपकी सैलरी में डिडक्शंस भी होती हैं। तो चलिए देखते हैं डिडक्शंस कौन सी होती हैं। दोस्तों सबसे पहले ये कटा है बी एस बी एस। दोस्तों बी एस बी एस क्या है, जब हमारा कोई एक एम्प्लॉय एक्सपायर हो जाता है तो हर जितने भी हमारे स्टाफ हैं सबके अकाउंट से हंड्रेड रुपीज़ कट जाते हैं और उस डिसीज स्टाफ की फैमिली को दे दिया जाता है, जो भी फंड कलेक्ट होता है, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, ये भी आर्यवर्त बैंक में ही है, सभी बैंक्स में ये नहीं होती है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट चीज़ है जो हम discuss करते हैं, N P S, new pension scheme. दोस्तों एन पी एस में आपका डी ए प्लस बेसिक का टेन परसेंट कटता है और अब आपको पता होगा एक लेटेस्ट न्यूज़ आई है, फोर्टीन परसेंट जो बैंक का कंट्रीब्यूशन अब हो गया है, पहले जो कि टेन परसेंट था। तो सत्ताईस सौ तीन रुपये आपका है और करीब करीब ये मान लीजिए कि तीन हज़ार रुपये बैंक अपने तरफ से देगा, ठीक है। तो ये हो गई आपकी इसके बारे में बात। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं कि साथ ही साथ हम लोग को क्या चीज़ें और। दोस्तों अगर आप अपनी अर्निंग्स को कैलकुलेट करते हैं तो आपका जो ग्रॉस अमाउंट बनता है वो है तैंतीस हज़ार तीन तैंतीस हज़ार तीन सौ छाछठ रुपये, ये देखिए, ठीक है। उसमें डिडक्शंस हो जाते हैं आपके, डिडक्शन होने के बाद आपको तीस हज़ार एक सौ तिरसठ रुपये मिल रहा है। तो ये आपकी इन हैंड सैलरी है, बट आप इसमें फाइव हंड्रेड रुपीज़ और जोड़ दीजिए, क्योंकि हर टाइम पे जो स्टाफ है वो डिसीज स्टाफ बैंक में नहीं होता है, हमेशा कोई ना कोई बैंक में एक्सपायर नहीं होता है। तो जो पाँच सौ आपका एक्स्ट्रा कटे हैं पाँच लोगों के एक्सपायर होने पे वो नहीं होगा। तो आप मान लीजिए तीस हज़ार छः सौ रुपये, साढ़े तीस हज़ार आपकी इन हैंड सैलरी बनने वाली है अगर आप इस टाइम पे rrb clerk को ज्वाइन करते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं आपको और अलाउंसेस क्या मिलते हैं। दोस्तों अगर आप आरआरबी में क्लर्क हैं तो आपको पेट्रोल अलाउंस मिलेगा। पेट्रोल अलाउंस दोस्तों क्या है, फाइव लीटर पर मंथ के हिसाब से मिलता है, तभी मिलेगा जब आपके नाम पे नाम पे बाइक होगी। ये आप क्वार्टरली बेसिस पे ले सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको जो अगला अलाउंस है वो है न्यूज़पेपर का। न्यूज़पेपर का आपको फाइव डे पर डे के हिसाब से मिलता है, यानी डेढ़ सौ रुपये महीना। आप क्वार्टरली बेसिस पे ले सकते हैं, इसलिए बन जाता है आपका चार सौ पचास रुपये, ठीक है। ये न्यूज़पेपर अलाउंस है। ये मेजर अलाउंसेज हैं जो आपको हर क्वार्टर पे मिलते हैं। इसके बाद आप साल में एक बार मेडिकल भी ले सकते हैं, मेडिकल अलाउंस। इसके बाद हर बैंक, अब जो जितने भी पब्लिक सेक्टर बैंक हैं, कैशलेस मेडिकल सुविधा देने लगे हैं। तो कैशलेस मेडिकल सुविधा में दोस्तों ये होता है कि आपको जाके सिर्फ हॉस्पिटलाइज हो जाना है, जो भी उसका खर्च आएगा वो बैंक उसको पे करेगा। उस कार्ड की एक लिमिट होती है तीन लाख क्लरिकल के लिए और चार लाख ऑफिसर के लिए। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। फिर मिलते हैं दोस्तों, जय हिंद।